गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो आप? बच्चों, आज की कक्षा में हम दो इंपॉर्टेंट टॉपिक सीखने वाले हैं। सबसे पहला टॉपिक जो आपके बोर्ड के एग्जाम में भी बड़ा ही इंपॉर्टेंट रहेगा, उसका नाम है mail merge. Mail merge topic बड़ा ही आराम से आपको सीखना है, क्योंकि यह आपका टॉपिक वैसे भी बड़ा काम आएगा प्रैक्टिकल में, और साथ में आपके जो एग्जाम है वहाँ पर भी यह क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। दूसरा प्रश्न है कि हम जब अपना डॉक्यूमेंट MS Word में बनाते हैं तो वहाँ यदि कोई स्पेलिंग या ग्रामेटिकल मिस्टेक हमसे हो जाती है तो हम उसे किस प्रकार से सही करेंगे। तो चलिए देरी ना करते हुए हम अपनी कक्षा में चलते हैं। बच्चों, स्वागत है आपका क्लास में। आज जो टॉपिक हम करने वाले हैं उसका नाम है मेल मर्ज। पहले टॉपिक के बारे में डिस्कस करते हैं। देखिए, यदि मान लीजिए हमें एक ही प्रकार का मैसेज, जैसे happy Diwali, happy Holi, happy new year, कोई भी मैसेज बहुत सारे दोस्तों के पास या बहुत सारे जानने वाले के पास या बहुत सारे लोगों के पास भेजना है और हमें यह भी दिखाना है कि उनके पास वो मैसेज उनके नाम, उनके एड्रेस के अनुसार ही जाएँ, उनको ऐसा लगे कि स्पेशली ये मैसेज मुझे किया गया है, तो हम एक ऑप्शन का इस्तेमाल करते हैं जो MS Word में है, उसका नाम है मेल मर्ज। जैसे बच्चों, मान लीजिए आपने किसी भी कंपनी का एक सिम लिया हुआ है, तो उस कंपनी से आपके पास मैसेज आते होंगे, कभी न्यू ईयर का मैसेज आता होगा, कभी दिवाली का मैसेज आता होगा, कभी होली का। तो उसमें स्पेशली जिसके नाम वो सिम इश्यू है उसका नाम आता है कि dear Sumit, wishing you a very happy new year. तो आपको लगता है कि ये कंपनी मुझे जानती है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। कंपनी का जो डाटा होता है उस डाटा में से आपका नाम उठाया जाता है और एक ऑप्शन मेल मर्ज के द्वारा एक ही प्रकार के लेटर को, एक ही प्रकार की विश को सभी के पास भेज दिया जाता है और वो इस तरीके से भेजा जाता है कि सबको लगता है कि उनके पास कंपनी से एक स्पेशल मैसेज आया है। तो चलिए ये मैसेज हम भेजते कैसे हैं, हम आज की इस क्लास में सीखेंगे। सबसे पहले आपको MS Word के सात जो टैब हैं उसमें से मेलिंग टैब पर क्लिक करना है।
ये देखिए, हमने मेलिंग टैब पर क्लिक किया। उसके बाद सबसे पहले हमने यहाँ पर स्टार्ट मेल मर्ज, ये ऑप्शन है आपके पास स्टार्ट मेल मर्ज, यहाँ पर हमने क्लिक करना है और उसके बाद लेटर पर क्लिक करना है। ये देखिए, इस तरीके से हम सबसे पहले एक लेटर टाइप करेंगे, जैसे हमने किया कि डियर, ये देखिए इस तरीके से हमने एक लेटर टाइप कर लिया जो कि हमें सभी के पास भेजना है। लेकिन अब जिनके पास भी मुझे ये लेटर भेजना है उनके नाम, उनका एड्रेस, जो जो आप देना चाहते हो सभी मेरे पास होना चाहिए। वो कैसे करेंगे? सबसे पहले यहाँ पर देखिए सेलेक्ट रिसिपेंट्स। रिसिपेंट्स का मतलब होता है बच्चों जिनके पास हमारा ये लेटर, हमारी ये विश जानी है या जो हमारी विश को रिसीव करेगा उन्हें हम रिसिपेंट कहते हैं। तो हम ये दो तरीके से कर सकते हैं। एक तो आपके कंप्यूटर में पहले से ही वो लिस्ट हो, वो लिस्ट बनी हुई हो जिनके पास आपको ये विश या लेटर भेजना है, नहीं तो हम एक नई लिस्ट बनाएँगे जिसमें हम उन सभी दोस्तों को ऐड करेंगे जिनके पास हमें ये लेटर भेजना है। तो यदि आपके पास पहले से ही बनी हुई लिस्ट है तो आप यूज एग्जिस्टिंग लिस्ट करोगे, और नहीं तो आप ऊपर दिए गए ऑप्शन पर क्लिक करोगे टाइप न्यू लिस्ट। जैसे ही आप टाइप न्यू लिस्ट पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर बहुत सारी एंट्रीज आपकी आ जाती है जो आपने भरनी है। तो इसमें हम थोड़ा सा कट भी कर सकते हैं क्योंकि इतनी सारी एंट्रीज जरूरी नहीं कि हमें चाहिए। तो यहाँ पर हम सबसे पहले क्लिक करेंगे कस्टमाइज कॉलम्स। यदि हमने इतने सारे कॉलम में से कुछ चुनिंदा कॉलम ही रखने हैं तो हम सबसे पहले उसे क्या करेंगे, कस्टमाइज। कस्टमाइज का मतलब है उनमें हम थोड़ी सी कटिंग करेंगे कि जो जो कॉलम हमारे जरूरत के होंगे वही कॉलम हम रखेंगे। ये देखिए, जैसे ही हम कस्टमाइज कॉलम पर क्लिक करते हैं तो ये बहुत सारे कॉलम जो हमारे पास हैं, हमने भरने हैं, ये आ जाते हैं। तो आप जो जो कॉलम नहीं रखना चाहते उसे सेलेक्ट कीजिए। जैसे मैं मान लो मैं टाइटल नहीं रखना चाहता तो टाइटल पे क्लिक करके डिलीट, यस पर क्लिक कर दीजिए।
आप मान लीजिए फ़र्स्ट नेम रखना चाहते हैं तो उसको रखिए, लास्ट नेम नहीं रखना चाहते तो उसे डिलीट कर दीजिए। मान लीजिए आपकी कंपनी का नाम, आपके दोस्त की कंपनी का नाम आप रखना चाहते हो तो यहाँ पर रख लीजिए। एड्रेस रखना चाहते हो तो रख लीजिए। एड्रेस की दूसरी लाइन डिलीट कर दीजिए। कहने का मतलब यह है कि आपको जो कॉलम नहीं चाहिए उस पर क्लिक कीजिए और डिलीट करते रहें। जैसे मैंने ये तीन कॉलम रखे हैं, फ़र्स्ट नेम, कंपनी नेम और एड्रेस। ओके कर दीजिए। ये देखिए अब हमारे पास तीन कॉलम हैं, फ़र्स्ट नेम, कंपनी नेम और एड्रेस। अब अपने दोस्तों की लिस्ट यहाँ पर टाइप करना शुरू कर दीजिए। टैब बटन से हम आगे जाएँगे, हमेशा ध्यान रखिएगा। तो देखिए बच्चों, इस तरीके से मैं एक लिस्ट बना सकता हूँ। जिन जिन दोस्तों के पास मुझे भेजना है उनका फ़र्स्ट नेम, उनकी कंपनी का नाम और उनका एड्रेस यहाँ पर लिख दीजिए। और उसके बाद आपको क्या करना है, ओके पर क्लिक कर देना है। तो देखिए बच्चों, जैसे ही आप ओके पर क्लिक करेंगे तो आपकी ये लिस्ट सेव करने के लिए वो लोकेशन मांगेगा कि कहाँ पर आपने ये लिस्ट सेव करनी है। तो मान लीजिए हम यहाँ पर ही अपनी लिस्ट सेव कर देते हैं और लिस्ट का नाम रख देते हैं हम माई लिस्ट। लिस्ट का नाम रखने के बाद आप सेव बटन पर क्लिक कीजिए तो आपकी लिस्ट यहाँ पर सेव हो जाएगी। अब अगला जो स्टेप है बच्चों, वो बड़ा ध्यान से समझिएगा, क्योंकि हमने अब अपनी एक लिस्ट यहाँ पर बना ली है। तो अब देखिए हम यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ पर अब आपको जाना है insert merge field. Insert merge field पे हमें जाना है। इसके लिए सबसे पहले डियर, डियर के बाद आप क्या लिखना चाहोगे, नाम ही लिखना चाहोगे ना, तो यहाँ पर क्लिक करके फ़र्स्ट नेम पर क्लिक कीजिए। उसके बाद एंटर दबाएँ। अब यहाँ पर आप चाहते हो कि मेरे दोस्त का जो नाम है उसकी कंपनी का नाम यहाँ पर नीचे आए, तो फिर इंसर्ट मर्ज फ़ील्ड पर क्लिक कीजिए और कंपनी नेम पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद फिर आप चाहते हो कि उसका एड्रेस आए तो इंसर्ट मर्ज फ़ील्ड पर क्लिक करके एड्रेस लाइन पर क्लिक कीजिए। तो देखिए बच्चों, ये तीनों हमने यहाँ पर ऐड कर लिए हैं और यहाँ पर लिख दिया है wishing you a very happy new year. अब यदि आपको देखना है कि जो हमारा लेटर है वो अच्छी तरह से बना है या नहीं, तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हो, जिसका नाम है प्रीव्यू रिजल्ट। ये देखिए, जैसे ही हम रिजल्ट का प्रीव्यू देखते हैं तो पहला नाम जो हमने लिखा था सुमित एयरटेल हिसार, तो यहाँ पर लिखा आ गया है कि डियर सुमित एयरटेल हिसार। ये पहला पॉइंट था। यदि आप बाकी के रिसिपेंट को देखना चाहते हैं तो ये देखिए यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर ये अमन आ गया, रितु आ गया, कमल आ गया। इस तरीके से देखिए सभी चारों रिकॉर्ड अलग अलग तरीके से यहाँ पर इंसर्ट हो गए हैं। ये चार अलग अलग लेटर बन गए हैं और सभी को लगता है कि यह लेटर स्पेशली मेरे नाम के साथ बनाकर मुझे भेजा गया है। तो यही हमारे मेल मर्ज का एक मुख्य कारण है बटन का बनाने का, कि यदि हमें बहुत सारे दोस्तों के पास एक ही प्रकार का लेटर भेजना है और उन्हें कुछ स्पेशल फील करवाना है तो हम मेल मर्ज का इस्तेमाल करेंगे। तो बच्चों, इसी तरीके से आपको मेल मर्ज का इस्तेमाल करना है। जितना आप प्रैक्टिकल करोगे उतना ही अच्छा यहाँ पर सीखोगे। बच्चों, अब मेल मर्ज में हम सीखेंगे एनवेलप बनाना। एनवेलप का आपको पता ही है कि जो लिफाफा या जिसके अंदर कोई लेटर आता है उस लिफाफे के ऊपर कुछ पता लिखना होता है, वो हमारा क्या होता है, एनवेलप या लिफाफा। तो अब हम एनवेलप बनाना सीखेंगे। सबसे पहले मैं एक नया डॉक्यूमेंट ले लेता हूं। यहां पर मैंने एक नया डॉक्यूमेंट लिया। अब हमें दोबारा से मेलिंग ऑप्शन पर क्लिक करके वही स्टार्ट मेल मर्ज पर क्लिक करना है। बस अब हमें लेटर की जगह एनवेलप पर क्लिक करना है। जैसे ही हम एनवेलप्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए, हमारे सामने एक डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। तो वो पूछेगा हमें कि एनवेलप में आपके क्या-क्या किस प्रकार से आप ऑप्शन देना चाहते हो। बच्चों जरा ध्यान से देखिएगा, नीचे जो ये दिखाया गया है आपको चित्र, ये एक एनवेलप का चित्र है, जिसमें देखिए ये एड्रेस की लाइन है, ये जिसने भेजा उसकी लाइन है, और यहाँ पर यदि आप कोई फोटो वगैरह या कुछ लगाना चाहो तो वो है। तो इसके साइज के हिसाब से वो आपसे पूछ रहा है कि यदि आप इसमें कुछ भी चेंज करना चाहो तो यहाँ से आप देखिए कुछ भी चेंज कर सकते हो, जिस भी तरीके से आप चेंज को करना चाहो। ये देखिए नीचे एनवेलप की लाइन धीरे-धीरे दाईं तरफ आ रही है। तो इनमें से आप कुछ भी चेंज करना चाहो, देखिए अब ये एनवेलप की जो एड्रेस लाइन है वो ऊपर जा रही है। ये देखिए इस तरीके से आप एनवेलप की जो भी अलाइनमेंट है उसको कम या ज्यादा कर सकते हो। और उसके बाद जैसे ही आपने एनवेलप सेट किया, ओके पर क्लिक कर सकते हो। तो देखिए ये एनवेलप आपके सामने यहाँ पर आ गया। अब हमने इस एनवेलप पर एड्रेस भरना है, तो सेलेक्ट रिसिपेंट, वही जैसे हमने मेल मर्ज में किया था, या तो आप नई लिस्ट बनाएँ या फिर आप पहले से एग्जिस्ट लिस्ट, जो पहले से लिस्ट बनी हुई है उसी को इस्तेमाल करें। तो अब हम पहले से बनी हुई लिस्ट को इस्तेमाल करेंगे, यूज एग्जिस्टिंग लिस्ट। तो देखिए ये लिस्ट हमने पहले से बनाई थी, अभी मेल मर्ज का जो ऑप्शन किया था तो उसके साथ ही हमने ये लिस्ट बनाई थी। तो हम इस लिस्ट को सेलेक्ट कर लेते हैं और ओपन पर क्लिक कर देते हैं। अब हमारे सामने वही ऑप्शन आएगा, इंसर्ट मर्ज फील्ड। जैसे हमने लेटर में लिखा था, तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, उसका फर्स्ट नेम, उसके बाद हम लिखेंगे कंपनी नेम, उसके बाद हम लिखेंगे एड्रेस। ये लेटर पर हमने लिख दिया, ये लेटर पर आप कहीं भी लिख सकते हो। लिखने के बाद आपको प्रीव्यू रिजल्ट पर क्लिक करना है। ये देखिए सबसे पहले यहाँ पर सुमित एयरटेल हिसार, नेक्स्ट देखिए अमन, रितु, कमल। तो ये चारों का एनवेलप बनके तैयार है। इस तरीके से हम हमारा कोई भी एनवेलप या कोई भी लेटर मेल मर्ज की सहायता से बना सकते हैं।
अब देखिए, यह लेटर और एनवेलप हमने बनाना सीख लिया है। अब यदि हम चारों डॉक्यूमेंट को इकट्ठा देखना चाहते हो या उसमें कुछ बदलाव करना चाहते हो तो यहाँ पर फिनिश ऑप्शन में फिनिश एंड मर्ज पर क्लिक कीजिए। फिनिश एंड मर्ज पर क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए एडिट इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट्स। हम अपने अलग-अलग डॉक्यूमेंट को देख सकते हैं और उनको अलग से एडिट या उसमें बदलाव कर सकते हैं। देखिए, जैसे ही मैं एडिट कहूँगा या एडिट पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर ये पूछेगा कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट देखने हैं। तो हम ऑल पर क्लिक करेंगे, ओके करेंगे। ये देखिए, सबसे पहला लेटर ये आपका आ चुका है, सुमित, अमन, रितु और कमल। तो ये चारों लेटर अलग-अलग पेज पर हमारे सामने खुल गए हैं, जिनमें हम अपने तरीके से कुछ भी एडिट कर सकते हैं। दूसरा अगर हम बात करें प्रिंट, यदि हम इन लेटर्स को प्रिंट करना चाहते हैं, इन डॉक्यूमेंट्स को, सभी डॉक्यूमेंट्स को प्रिंट करना चाहते हैं, देखिए मेहनत एक बार हुई, हमने एक बार ही लिखा wishing you a very happy new year और चार लोगों के पास भेजा तो चार प्रिंट आउट मेरे यहाँ पर निकल सकते हैं। वहाँ प्रिंट आउट निकालने के लिए आप क्लिक करोगे प्रिंट डॉक्यूमेंट्स। यह फिर वही पूछेगा कि यदि आप सभी प्रिंट करना चाहते हो तो ऑल पर क्लिक कर लीजिए। यदि आप वो डॉक्यूमेंट प्रिंट करना चाहते हो जो इस वक्त आपके सामने है तो करंट रिकॉर्ड पर क्लिक कर दीजिए। और यदि आप बीच में से कोई डॉक्यूमेंट या पहला या दूसरा, पहला तीसरा या दो से तीन डॉक्यूमेंट करना चाहते हो तो फ्रॉम में, फ्रॉम में एक से तीन यहाँ पर लिख दीजिए और ओके पर क्लिक कर दीजिए, तो आपके ये सभी डॉक्यूमेंट प्रिंट हो जाएँगे। ऐसे ही हम एनवेलप की बात करेंगे कि एनवेलप्स में भी यदि आपको कुछ एडिट करना है, अलग से डॉक्यूमेंट को एडिट करना है, तो आप एडिट इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट पर क्लिक कीजिए और ऑल पर क्लिक पहले से ही है तो आप ओके पर क्लिक कर दीजिए। देखिए ये पहला आपका एनवेलप है, दूसरा एनवेलप, तीसरा एनवेलप और ये फोर्थ एनवेलप। ये चारों एनवेलप आपको यहाँ पर दिखाई देंगे और इसे आप प्रिंट भी कर सकते हो। जैसे कि यहाँ देखिए, यहाँ से प्रिंट डॉक्यूमेंट पर अगर आप क्लिक करोगे तो ऑल पर क्लिक करके ओके पर क्लिक कर दीजिए, आपके सभी एनवेलप प्रिंट हो जाएँगे। तो बच्चों, यदि हम बात करें कि अब इसके ऊपर कौन सा क्वेश्चन बनेगा, यह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि मेल मर्ज क्या है, इसे किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है, इसके स्टेप्स लिखिए या मेल मर्ज के स्टेप्स लिखिए। तो आपको ये सभी जो भी प्रैक्टिकल हमने किया है, सभी स्टेप्स आपको लिखने हैं और यह प्रश्न आपका बहुत महत्वपूर्ण है। अगले टॉपिक में हम सीखेंगे कि स्पेलिंग और ग्रामर। ज़्यादातर हमारे पास ये मिस्टेक होती ही होती हैं, हम जब लिखते हैं तो हम स्पेलिंग या ग्रामर में मिस्टेक कर देते हैं। तो यदि हम कोई डॉक्यूमेंट बना रहे हैं तो उसमें स्पेलिंग और ग्रामर की मिस्टेक हमें कैसे दिखाई देंगी और हम उसे कैसे हल करेंगे। मान लीजिए मैं एक सेंटेंस लिखता हूँ कि my name is Suman, I is a girl, this is my first document. तो इस तरीके से मान लीजिए हमने एक लाइन लिखी जिसमें हमारे पास कुछ ग्रामर की मिस्टेक भी है और साथ में कुछ स्पेलिंग मिस्टेक्स भी हैं। तो सबसे पहले बच्चों मैं आपको ये बात बता देना चाहता हूँ, मैं थोड़ा सा इसको ग्रो कर लेता हूँ ग्रो फॉन्ट से ताकि आपको सही दिखाई दे। तो देखिए बच्चों, इसमें दो कलर की लाइनें यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। सबसे पहला जो कलर है वो है रेड। तो बच्चों रेड कलर हमेशा स्पेलिंग मिस्टेक पर ही आएगा और स्पेलिंग मिस्टेक की बजाय अगर हम ये बात कहें कि रेड कलर उन स्पेलिंग्स पर आता है जो स्पेलिंग हमारे डिक्शनरी में नहीं है। जैसे सुमन, सुमन भी हमारे डिक्शनरी में कोई नाम नहीं है, इसीलिए इसके नीचे एक रेड कलर की लाइन आई। हालाँकि सुमन नाम बिल्कुल सही लिखा है, लेकिन यह डिक्शनरी में ना होने के कारण, यह स्पेलिंग डिक्शनरी में ना होने के कारण यहाँ पर आपको रेड लाइन दिखाई दे रही है। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पर लिखा था नेम, तो मैंने जानबूझ के ये स्पेलिंग गलत कर दी, एन ए एम लिख दिया, तो यह स्पेलिंग डिक्शनरी में नहीं है, इसीलिए यहाँ पर स्पेलिंग मिस्टेक दिखा रहा है। दूसरे प्रकार की जो लाइन होती है वो होती है ग्रीन लाइन। ग्रीन लाइन का मतलब होता है ग्रामेटिकल मिस्टेक, कि आपने जो सेंटेंस लिखा है वो ग्रामर के तरीके से सही नहीं है। जैसे मैंने लिख दिया यहाँ पर आई इज़ अ गर्ल. वैसे तो आप सबको पता है कि I am a girl आएगा, लेकिन आप लोगों को बताने के लिए कि ग्रामर और स्पेलिंग मिस्टेक कैसे ठीक की जाती है, तो यहाँ पर हमने इज लिख दिया, तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली एक ग्रीन लाइन आ गई जो ये दिखाती है कि यह जो सेंटेंस है उसमें ग्रामर की मिस्टेक है। तो इसे ठीक कैसे करेंगे हम? सबसे पहले आपको क्लिक करना है आपका रिव्यू टैब पर। रिव्यू टैब पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे, यहाँ देखिए प्रूफिंग ग्रुप के अंदर स्पेलिंग एंड ग्रामर, ये ऑप्शन है आपका स्पेलिंग एंड ग्रामर। जैसे ही हम इसे क्लिक करेंगे, ये देखिए आपकी पहली गलती आपको ये बता देगा कि एन ए एम नहीं आएगा, और साथ में यहाँ पर कुछ सजेशंस, कुछ ये सजेशन देगा। जरूरी नहीं है कि हमने यहाँ पर नेम की स्पेलिंग ही गलत की है। कई बार हम जल्दबाजी में हमने मैन लिखना होता है एम ए एन, लेकिन हम गलती से एन ए एम लिख देते हैं। तो ये एन ए एम से संबंधित जितनी भी यहाँ पर सजेशंस हैं कि ये भी हो सकता है, नेम भी हो सकता है, मैन भी हो सकता है, वो सभी आपको दिखाएगा। तो शुरू में नेम सेलेक्ट है यहाँ पर देखिए। अब आपको इसकी स्पेलिंग यदि नहीं पता है तो आपको यहाँ से पता चल जाएगी और आप चेंज पर क्लिक कर दीजिए। ये देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ पर हमारा नेम चेंज हो गया। अब दूसरा देखिए सुमन, तो हमें पता है कि सुमन नाम तो हमारा सही है, लेकिन यहाँ पर तो ये और कोई ऑप्शन दिखा रहा है जो हमें ऑप्शन लेने ही नहीं। यदि हमने वो ऑप्शन लेने थे तो हम चेंज पर क्लिक कर देते और सुमन की जगह यहाँ पर जो भी ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है वो चेंज हो जाता, लेकिन हमने तो सुमन ही रखना है, तो हम यहाँ पर क्लिक कर देंगे इग्नोर वंस कि ये स्पेलिंग हमारी सही है, आप इसको इग्नोर कर दें। जैसे ही हम इग्नोर करेंगे सुमन नाम वैसा का वैसा रह गया और नीचे से जो रेड लाइन है वो भी खत्म हो गई। अब ग्रामर की बात आती है, आई इज़ अ गर्ल, वहाँ पर देखिए इज की गलती ये दिखा रहा है और नीचे इसने क्या दिखा दिया, एम। हम चेंज कर सकते हैं, तो चेंज करनी है तो चेंज पर क्लिक कर दीजिए। देखिए अपने आप यहाँ पर हो गया I am a girl. तो लास्ट हमारे डॉक्यूमेंट की गलती क्या है, डॉक्यूमेंट्स की स्पेलिंग। तो देखिए इसने यहाँ पर तीन स्पेलिंग दिखाई, ऊपर है डॉक्यूमेंट्स, नीचे है डॉक्यूमेंट्स और डॉक्यूमेंट्स। तो हमने डॉक्यूमेंट्स तो लेना नहीं, हम क्या लिखना चाह रहे थे? डॉक्यूमेंट्स। तो हम डॉक्यूमेंट पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे डॉक्यूमेंट पर क्लिक करके चेंज पर क्लिक कर देंगे। तो ये देखिए सारी स्पेलिंग और ग्रामर हमारी ठीक हो गई। यहाँ पर इसने दिखा भी दिया कि सारी स्पेलिंग और ग्रामर आपकी चेक हो चुकी हैं और कंप्लीट हैं। ओके पर क्लिक कर दीजिए। इस तरीके से बच्चों आप अपने डॉक्यूमेंट की यदि कोई स्पेलिंग गलत है या हो सकता है कि आपको वो स्पेलिंग नहीं आती हो तो यहाँ पर उससे मिलती जुलती स्पेलिंग लिख दीजिए और उसके बाद आप स्पेलिंग और ग्रामर में जाकर चेंज कर सकते हो। अब एक बार देखिए, यहाँ पर मैं एक स्पेलिंग लिखता हूं। देखिए कंप्यूटर, तो कंप्यूटर की मैंने यहाँ स्पेलिंग लिख दी जो कि गलत है। तो आपके पास एक दूसरा तरीका भी है, जो स्पेलिंग आपकी गलत है उस पर राइट क्लिक कीजिए। जैसे ही आप उस स्पेलिंग मिस्टेक पर राइट क्लिक करोगे तो यहां पर देखिए सभी कंप्यूटर, कंप्यूट, कंपोर्ट, ये सभी आपको दो तीन सजेशन दिखा देगा। यहां पर राइट क्लिक करके भी वहां से भी आप अपनी सही स्पेलिंग चुन सकते हो, जैसे मैंने यहां पर कंप्यूटर की स्पेलिंग चुन ली। अब बच्चों आप एक बार देखिए, ये जो आपका डॉक्यूमेंट था, यहां पर जब डॉक्यूमेंट की स्पेलिंग गलत थी तो हमने ये डॉक्यूमेंट्स यहां से सेलेक्ट कर लिया। अब फिर यहां पर एक लाइन आ गई है जिसे हम कहेंगे ग्रामेटिकल मिस्टेक, क्योंकि मैंने यहां पर क्या लिखा है, this is my first documents. तो डॉक्यूमेंट्स तो बहुत सारे होते हैं, या तो मैं यहां लिखूं डॉक्यूमेंट तो मेरी ग्रामर सही होगी। तो यहां पर यदि हम एस को काट देते हैं तो हमारा यहां पर ये डॉक्यूमेंट दोबारा से सही हो जाएगा। तो इस तरीके से हम स्पेलिंग और ग्रामेटिकल मिस्टेक को ठीक कर सकते हैं। बच्चों कैसा लगा आपको आज का सेशन? जैसे कि हमने सेशन में भी डिस्कस कर लिया है कि जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनने वाले हैं वो कौन-कौन से होंगे, फिर भी हम एक बार आपको बता देते हैं। सबसे पहला जो प्रश्न आपका यहाँ पर बनने वाला है बच्चों वो है कि मेल मर्ज से आप क्या समझते हैं, इसे स्टेप्स के द्वारा एक्सप्लेन कीजिए, यानी कि मेल मर्ज आप कैसे करते हैं या मेल मर्ज कैसे काम करता है। एक एक स्टेप आपको यहाँ पर एग्जाम के जो प्रश्न आएंगे उसमें बताना है। और जैसा कि मैं पहले बोल चुका हूं कि यह प्रश्न बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरा जो प्रश्न हमारा है वो है कि हम अपने डॉक्यूमेंट में जो MS Word में हम अपना डॉक्यूमेंट बनाते हैं उसमें यदि कोई स्पेलिंग और ग्रामर की मिस्टेक है तो वो किस प्रकार से हम जान सकते हैं कि यह मिस्टेक स्पेलिंग की है और यह मिस्टेक ग्रामर की है और किस तरीके से हम उसे ठीक कर सकते हैं। तो आज की कक्षा के लिए आपके ये दो मेन प्रश्न बनते हैं। उम्मीद है कि आपको प्रैक्टिकल अच्छी तरह से समझ में आया होगा। तो उसी प्रैक्टिकल के आधार पर आपको ये प्रश्न लिखने हैं। अगली कक्षा में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।